जब भी घर की कंस्ट्रक्शन करवाओगे या घर की कंस्ट्रक्शन हो गई है, कुछ ऐसे केमिकल होते हैं जिनकी ज़रूरत पड़ती पड़ती है। भले हमारी घर में सीलन हो, भले स्लैब में crack हो, दीवार में crack हो, या घर को मजबूत बनाने की कोशिश हो, या सही से काम करने की कोशिश हो, तो ये केमिकल काम आएंगे। तो ये 10-15 केमिकल मैं आपको बताऊंगा, हर ज़रूरत के हिसाब से ये केमिकल है। वीडियो कंप्लीट देख लो, आपकी ज़रूरत का केमिकल भी आपको मिल जाएगा। इससे आपका घर स्ट्रांग भी होगा और सही से केमिकल मिलेगा। नहीं तो होता क्या है, जहां crack आए होते हैं वहां दूसरा केमिकल लगा देते हैं, पैसे भी वेस्ट हो जाते हैं और सही से waterproofing भी नहीं होती है। तो सबसे पहले केमिकल की ज़रूरत पड़ती है हमें फाउंडेशन में। जब हम खुदाई कर रहे होते हैं, फुटिंग बनाते हैं, प्लिंथ बीम बनाते हैं, तभी के तभी हमें केमिकल चाहिए होता है एंटी टर्माइट ट्रीटमेंट के लिए, एटीटी के लिए। अभी सब पूछेंगे एटीटी क्या है। देखो, एंटी टर्माइट ट्रीटमेंट ये है जो नीचे हमारी मिट्टी में दीमक होता है, चूहे हो गए या कोई भी ऐसा चीज जो मिट्टी खाते हैं, तो वो करते क्या, नीचे से मिट्टी खा लेंगे, आपकी फाउंडेशन नीचे बैठ सकती है, आपका प्लिंथ नीचे बैठ सकता है। उससे क्या होता है, घर भी गिर जाते हैं और क्रैक्स आ जाते हैं आपके घर में और आपको आइडिया नहीं लगता कि हो क्या रहा है, हमने तो नीचे फुटिंग सब कुछ दिया हुआ है। तो हमें एटीटी करवाना पड़ता है, एंटी ट्रीटमेंट। तो इसको करने का तरीका क्या है, कुछ नहीं करना होता है। केमिकल आते हैं मार्केट से, तीन कंपनी के मैं नाम बताता हूं। टर्मिनेटर जो इंडिया में मोस्टली यूज करते हैं क्योंकि अमेज़न पे इजीली मिल जाता है, टर्मिनेटर हो गया, फिर प्रीमाइज हो गया है, फिर टर्मिक्यूट हो गया, और भी काफी कंपनीज है। और भी अपने एरिया में जाओगे, अगर दुकान पे जाओगे, पूछोगे कि हमें एंटी टर्माइट ट्रीटमेंट के लिए केमिकल चाहिए, वो दे देंगे। इसमें ज्यादा खर्चा नहीं होता है, हजार से पंद्रह सौ रुपए का वो आ जाता है और उतना ही लगता है आपके घर में, हजार रुपए का ही लगेगा, क्योंकि एक लीटर में कई लीटर पानी डालना होता है, मतलब एक रेशियो केमिकल की रहती है और 19 लीटर हमें क्या करना होता है, पानी डालना होता है, मतलब समझ लो। तो इतना इजी होता है ये बनाना और करना कुछ नहीं है, पूरी मिट्टी पे स्प्रे कर देना आपको चारों तरफ और अपने जो प्लिंथ होता है उसमें थोड़े थोड़े खड्डे कर दिए, उसमें ये केमिकल भर दिया कि आपकी जो मिट्टी है उसके अंदर ये केमिकल जब पहुंच जाएगा, ना वहां चूहे आएंगे, ना कॉकरोच आएंगे, ना दीमक आएगा, कुछ नहीं होगा, आपकी फुटिंग हमेशा स्ट्रांग रहेगी। ये पहला केमिकल जो होता है जो हमें घर की कंस्ट्रक्शन में जरूरत पड़ता है। प्रूफिंग केमिकल होता है वो होता है एल डब्ल्यू प्लस। अब एल डब्ल्यू प्लस केमिकल क्या करेगा, उसके बॉक्स ऐसा दिखता है, देखो ये बड़ी सी बकेट है लेकिन छोटे में मिलता है, हर रेंज में आपको मिल जाएगा। 200 सौ एम एल चाहिए, एक लीटर चाहिए, वो मिल जाएगा। डॉक्टर फिक्सिट 101 एल डब्ल्यू प्लस, ये वहां आपको यूज करना है जब हम नया कंक्रीट बनाते हैं, प्लास्टर बनाते हैं। देखो दीवार कंक्रीट, अगर स्लैब का कंक्रीट हो रहा है उसमें मिक्स करके अगर आप डाल दोगे तो आपका कंक्रीट जो होता है वो वाटरप्रूफ हो जाता है, अच्छे से वाइब्रेटर वगैरह कर दिया तो लीकेज के चांसेस कम हो जाते हैं। तो मतलब बेसिक अगर कंस्ट्रक्शन के दौरान बेसिक waterproofing आपको करनी है तो डॉक्टर फिक्सिट का 101 एल डब्ल्यू प्लस है, ये यूज कर सकते हो प्लास्टर में भी कंक्रीट में भी। एक जो 50 के जी का सीमेंट बैग होता है उसमें आपको ये डाल देना है 200 ml उस हिसाब से इसकी कैलकुलेशन होता है। और हमेशा याद रखना, जो भी आपका कॉन्ट्रैक्टर बोलता है वो फॉलो नहीं करना है, या दुकानदार बोलता है वो फॉलो नहीं करना। जो बोतल पे लिखा हुआ है वो पढ़ के करना तो सही से आपका होगा। हमेशा इन केमिकल में कभी पानी मिक्स नहीं किया जाता। इन केमिकल में डायरेक्ट जैसे सीमेंट और इस केमिकल को मिक्स करके यूज कर सकते हो, तो पानी मिक्स करके वो गलत तरीका है। पहला one zero one L W plus पता चल गया आपको, बेसिक केमिकल है। जब आप स्लैब कास्ट करते हो या प्लास्टर करते हो या ब्रिक वर्क कर रहे हो, मोटार बनानी है या कंक्रीट बनाना है, कॉलम पिलर फुटिंग, तो उसमें आप इसको डाल सकते हो। और बोतल पे मेंशन होता है कि कितने में कितना डलेगा। जैसे आपकी स्लैब की कास्टिंग हो रही है, उसमें अगर सही से वाइब्रेटर नहीं मारोगे, ये सामने वाइब्रेटर किया जा रहा है, ये सही से नहीं करोगे तब आपकी स्लैब में लीकेज आ जाएगी। जहां बहुत ज्यादा पानी डाल दिया, श्रिंकेज crack आ गए, उससे लीकेज आ जाती है। तो आप देख रहे हो एलिफेंट शील्ड लिक्विड रबर, ये मतलब कहीं भी आपकी लीकेज है, आपकी स्लैब में, बाथरूम में कहीं भी लीकेज है, ये यूज करो, आपकी लीकेज परमानेंट बंद हो जाएगी। तो सबसे पहला प्रोसेस क्या रहेगा, जहां लीकेज आपकी हो रही है वो एरिया चुन लिया आपने, यहां हमारी लीकेज हो रही है, जहां पूरी छत पे भी कर सकते हो अगर पूरी waterproofing आपको करनी है। तो हमारी यहां लीकेज हो रही थी, इस एरिया को आपको बिल्कुल क्लीन कर लेना है। स्टील ब्रश से कर लो, या आपके पास कोई कपड़ा है उससे साफ कर लो। ना ये एरिया में पानी होना चाहिए, बिल्कुल ड्राई एरिया ये होना चाहिए। एक बार क्लीन आपने कर लिया, डस्ट उठा ली, कोई भी डेब्रिस पड़ी है उठा ली, साफ कर ली। उसके बाद आपको क्या लेना है, एलिफेंट शील्ड रबर लिया आपने, जो इसके साथ रिइंफोर्समेंट आती है इसकी, जो नॉन वोवन फैब्रिक आता है वो रख लेना है साथ में, ब्रश ले लिया। पहले आपको एक कोट लगाना है उस पर जहां आपकी लीकेज हो रही है, ठीक है। एक कोट लगाया आपने और पॉसिबल करो जो crack है यहाँ, ठीक है, crack है या जो भी एरिया उसको फिल कर लो, उसमें फिल कर लिया। एक कोट जैसे ही आपका लग गया अच्छे से, उस तुरंत आपको क्या करना है, जो फैब्रिक आएगा उसका पीसीस आते हैं, ये साथ में आते हैं, इसको फैब्रिक को पूरा आपको उसके ऊपर लगा देना है जहां आपका crack है, उसके दोनों तरफ आ जाइए, ठीक है। लगा दिया, उसके ऊपर दूसरा कोट जल्दी से आपको मार देना और कोट इस तरीके से मारना है अच्छे से फिल जाए हो जाए। और ध्यान रखना जब भी फैब्रिक लगा रहे हो तो उसमें कोई गैप नहीं बचे, मतलब वो बिल्कुल स्मूथ सा लगना चाहिए। जैसे हमारे दो कोट कंप्लीट हो जाएंगे, फिर 24 घंटे के लिए हमें उसको सूखने को छोड़ देना है। केमिकल हमें जरूरत पड़ता है डीपीसी में। अभी सब पूछेंगे डीपीसी क्या है। डीपीसी एक ऐसी लेयर है प्लिंथ के ऊपर डाली जाती है वो, जिससे हमारा नीचे का जो भी पानी होता है वो हमारी दीवारों को नहीं लगता है। मोस्टली आपने देखा होगा इंडिया में क्या होता है, तीन तीन फुट तक दीवारें पूरी पपड़ी निकल गई होती है, सीलन होती है, वो लगा होता है। तो ये इसको रोकना होता है, इसके लिए हम क्या करते हैं, डीपीसी करते हैं। तो उसमें हमें कौन सा केमिकल यूज करना है, जब भी डीपीसी करो सबसे पहले एक लेयर डालो कंक्रीट की, जो मतलब डेढ़ इंच की हो, ठीक है, पच्चीस एम एम का, तो उसके ऊपर आपको केमिकल यूज करना है। डॉक्टर फिक्सिट का भी आता है, वो है डॉक्टर फिक्सिट बिटोफिक्स, ये नाम नोट कर लो, डॉक्टर फिक्सिट का बिटोफिक्स। दूसरा एलिफेंट शील्ड रबर, इन दोनों में से जो भी आपके एरिया में मिलता है आप उसको लगवा सकते हो।
अगर कोई अच्छा एरिया, बड़ा एरिया है जहाँ अच्छे से waterproofing आपको करनी है, जैसे दो घर मिलते हैं एक दूसरे से, तो वहां सबसे ज्यादा सीलन के चांसेस होते हैं। तो उस केस में जहां आपकी, अ, जो बाथरूम है लीकेज का चांसेस है, तो उस केस में जहां आपका कोई, अ, स्लैब है वो लीकेज के चांसेस हैं, तो आपको क्या करना है, लाना है डॉक्टर फिक्सिट पीडीफिन टू के। ये एक अच्छा केमिकल है। ये केमिकल इसका, अ, फायदा क्या है, इसमें एक लेयर सी बन जाती है। ये सिर्फ पानी नहीं है, केमिकल नहीं है, इसमें एक, अ, फाइबर भी आता है, दोनों को मिक्स किया जाता है, दोनों को प्रॉपर तरीके से मिक्स किया जाता है और 30 से 40 मिनट वो मिक्स खराब नहीं होता। जैसे आपने मिक्स कर लिया, फिर इसको आपको यूज करना है उस एरिया में जहां जैसे बाथरूम है, ये सामने बाथरूम है, waterproofing हमें इसकी करनी है, इसकी पहले साफ सफाई कर लेनी है, कोई भी लूज मटेरियल नहीं होना चाहिए। साफ सफाई कर ली, ठीक है, उसके बाद एक कोट मारा, एक कोट मार लिया, फिर दूसरा कोट मारा, पहला सीधा मारा था, दूसरा टेढ़ा कोट मार रहा है, तो कोट दोनों मार दिए और एक एक फुट दीवारों पे भी चढ़ा दिया, तो अच्छे से waterproofing हो गई, यहाँ लीकेज नहीं होगी। इसके ऊपर टाइल लगाओ, अच्छे से waterproofing हो गई। ये है परमानेंट सोल्यूशन। जो डॉक्टर फिक्सिट 101, यूआरपी 301 थी वो बेसिक थी, ये एडवांस, अ, जो, अ, waterproofing होती है वो इसकी हेल्प से की जाती है। जैसे दो घर की दीवारें जुड़ती हैं एक दूसरे से, बीच में जगह नहीं बचती है, तो वहां सीलन रहती है। आपको क्या करना है, दूसरा लिया गया तेल लेने, अपनी दीवार पे डॉक्टर फिक्सिट पीडीफिन टू के का कोट मार देना। आप इसको डायरेक्ट ब्रिक पे भी मार सकते हो, ईंट पे भी मार सकते हो, प्लास्टर पे मार सकते हो, अपने कंक्रीट सरफेस पे मार सकते हो, कहीं भी मारो सही है। मतलब ब्रिक और कंक्रीट पे ये, अ, रिजल्ट अच्छा देता है एज कंपेयर टू प्लास्टर पे।
स्लैब में क्रैक्स आने लग पड़ते हैं, हमारी दीवारों पे क्रैक्स आने लग पड़ते हैं, और ये सुंदर घर का सबसे बड़ा दुश्मन कौन होता है? पानी। और वो पानी जो स्लैब पे क्रैक्स होते हैं, भले वो किसी भी तरीके से आए हैं या दीवार पे क्रैक्स हैं, वो पानी उनके अंदर चला जाता है और धीरे-धीरे जो स्लैब का सरिया है वो सड़ने लग पड़ता है। हमारा घर वहां से कमजोर हो गया। जब दीवारों में ये पानी घुसता है तो दीवारों पे सीलन आने लग पड़ती है, पपड़ी बन के निकलने लग पड़ता है। तो ऐसे ऐसे होता क्या है, हमारे घर की लाइफ धीरे-धीरे कम होती जाती है। देखो, अगर आप चाहते हो कि आपके घर की लाइफ डबल रहे, क्योंकि क्रैक्स को आने से हम नहीं रोक सकते हैं, क्रैक्स आएंगे ही आएंगे, जितना मर्जी आप कर लो, थोड़े बहुत क्रैक्स आपके घर में रहेंगे रहेंगे। तो उससे अगर घर कमजोर ना हो तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, waterproofing करनी पड़ेगी। और waterproofing करने के लिए हमें चाहिए बेस्ट केमिकल, ठीक है, एक अच्छा केमिकल चाहिए। एक था यहां लीकेज हमारी हो रही थी और हमने मैपे एक्वाफ्लेक्स यूज किया।
और इसका सबसे अच्छी चीज ये है कि ये सिंथेटिक रेजन है और जिसको जहाँ crack होगा उसको साफ कर लेना है, पहले हमें क्लीनिंग कर ली और वहाँ पे इस केमिकल को अच्छे से पोर कर लेना है। जब आपने इसको अंदर डाल दिया, जैसे crack की शेप होगी वो शेप ये केमिकल ले लेता है और आपका वहाँ से पानी कभी अंदर नहीं जाएगा। ये बहुत अच्छी प्यारी चीज है इसकी।
नेक्स्ट रहता है जो हमारी टंकियाँ रहती हैं, स्विमिंग पूल है, जकूजी है, टैंक है, स्लैब है, उसमें लीकेज का आपको अगर अच्छा रिजल्ट देना है तो डॉक्टर फिक्सिट ने एक नया केमिकल निकाला है, वो है doctor Fixit one one three fast flex. ये इनका इस समय एडवांस चल रहा है फास्ट फ्लेक्स। ये क्या है, एक मेम्ब्रेन बना देता है, मतलब एक आपको मतलब जो लेयर चाहिए होती है आपके शुरू, वो लेयर बना देगा। इस पे अगर प्रेशर भी आएगा तो ये टूटेगा नहीं, क्योंकि टंकी में पानी ज़्यादा होता है तो प्रेशर भी रहता है, तो वो crack होने के चांसेस हो जाते हैं। मेन रीज़न क्या होता है, कोई भी केमिकल फ्लॉप कहाँ होता है, फेल कहाँ होता है, जब एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन होती है। एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, जब सर्दियाँ आई या गर्मी आई, जो जो भी चीज़ है वो सिकुड़ती है और चौड़ी होती है, तो उससे क्या होता है, crack डेवलप हो जाता है। और वैसे ही जैसे केमिकल मारा होगा तो उसमें भी crack आ जाएगा, तो waterproofing हुई नहीं। तो लेकिन ये जो केमिकल है, जैसे डॉक्टर फिक्सिट पीडीफिन टू के था या doctor Fixit one one three fast flex, ये क्या होते हैं, इनको एक्सपेंड भी हो सकते हैं और कॉन्ट्रैक्ट भी, तो ये जल्दी टूटते नहीं है, रबर की तरह बन जाते हैं। तो इनको आपको क्या करना है, जैसे इसको फास्ट फ्लेक्स को अगर स्लैब पे लगाना है या अपने टैंक में लगाना है, सबसे पहले उस एरिया को साफ कर लो, क्लीन कर लिया। जो छोटे छोटे क्रैक्स हैं, माइनर माइनर से क्रैक्स हैं, उनमें ना एक सीमेंट पेस्ट और U R P three hundred की पेस्ट बनाओ, मिक्स करके बीच में फिल कर दो। फिल कर दी, उसके बाद इसकी दो कोटिंग मार दो। किसकी, फास्ट फ्लेक्स की दो कोटिंग अच्छे से मार दो, अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा, अच्छी waterproofing हो जाएगी, ना आपका टैंक लीक करेगा, ना आपका स्विमिंग पूल, ना आपकी स्लैब। फिर हम बात करते हैं हमारी जो दीवारों पे छोटे-छोटे क्रैक्स होते हैं, या अंदर में जो दीवारों पे मोस्टली जो दीवार के अंदर क्रैक्स रहते हैं ना छोटे-छोटे, उनमें क्या होता है, पानी घुस जाता है, भले वो कंक्रीट के हैं भले वो आपकी प्लास्टर के हैं, तो हमारा सरिया अंदर से सड़ जाता है, डिट्रॉइड हो जाता है। तो उसके लिए डॉक्टर फिक्सिट की जो एक्स श्रिंकेज पेस्ट है, ये सामने जैसे आप देख रहे हो, ये पेस्ट क्या करनी है, इसको भी फिल आप कर सकते हो, इसको crack के अंदर फिल कर देना है और ऊपर से कोई भी waterproofing का जैसे टू के वो केमिकल मार दो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। कभी भी आपके घर की स्लैब में पानी घुस गया तो आपका सरिया खराब हो जाएगा और घर कमजोर हो जाता है। तो ये चीज है डॉक्टर फिक्सिट की क्रैक, क्रैक एक्स पेस्ट भी आती है, ये प्लास्टर में फिल करके इसके ऊपर पेंट कर दो तो ये अच्छा परफॉर्म करती है।
देखो क्रैक्स हो गए, सीलन हो गई, डैम्पनेस हो गई, इस समय सब परेशान है। अभी मानसून का मौसम स्टार्ट हो गया और सबको दिखने लगा है कि कहां कहां लीकेज आ रही है। तो कहीं आपकी छत पे ऐसे crack तो नहीं है कि आज कंक्रीट किया और दूसरे दिन ऐसे crack छत पे दिख रहे हैं। वो प्रोडक्ट है हमारा Por Seal B hundred C nine hundred. Best product में अगर बोलूं, क्योंकि अगर स्लैब में से लीकेज हो रही है तो इसके, इसको यूज करके आप crack फिल कर सकते हो और आपकी लीकेज बंद हो जाएगी। तो आज की वीडियो में।
मैं आपको बताऊंगा कि पोर सील सी नाइन हंड्रेड कहां से मिलेगा, कैसे आपको लगाना है और सबसे इजी तरीका है, मतलब बोतल लानी है, डायरेक्ट आपको लगा देना है, कोई इसमें आपको टेक्नोलॉजी नहीं चाहिए, कोई स्किल लेबर नहीं चाहिए, आप खुद घर पे बैठ के लगा सकते हो और सिंपल प्रोसीजर से लगा सकते हो। डॉक्टर फिक्सिट का यूआरपी केमिकल, मतलब ऐसा कुछ दिखता है वो, ये होता है यूनिवर्सल रिपेयर पॉलीमर। इसको क्या करना है, जैसे आपकी स्लैब कास्ट होगी या बाथरूम के आपके स्लैब डाल दी, मतलब हमने कंक्रीट में क्या डाला था, डॉक्टर फिक्सिट का एलडब्ल्यू प्लस कंक्रीट हो गया। उसके बाद जब कंक्रीट हो जाता है दूसरे दिन आपको क्या करना है, डॉक्टर फिक्सिट का यूआरपी लेना है, सीमेंट के साथ मिक्स करना है। मैं आगे बताता हूं किस तरीके से मिक्स करना है। सीमेंट के साथ मिक्स करना है, एक गोल सा बनाना है और उसकी हेल्प से आपको ब्रश की हेल्प से वो पूरे ऊपर आपको लगा देना है। जब आप उसको अच्छे से ऊपर लगाओगे तो जो श्रिंकेज से crack आए होते हैं, हमारा सीमेंट में क्या होता है, हाइड्रेशन प्रोसेस होता है और छोटे-छोटे क्रैक्स आगे होते हैं हमारे स्लैब के ऊपर। तो जब आप इसको बना के लगाओगे, पेंट की तरह मारना है, दो तीन लेयर आपने लगाया, जो crack होंगे वो फिल हो जाते हैं और आपके घर को कंप्लीट सुरक्षा मिल जाती है, मतलब कंप्लीट waterproofing आपकी होगी। डॉक्टर फिक्सिट का प्लास्टर मास्टर केमिकल आता है और अगर ये केमिकल हम यूज करते हैं, जो भी दिक्कत मैंने बताई आपको प्लास्टर में आती है, क्रैक्स आते हैं, पपड़ी बनती है या मसाला सूखा सूखा रहता है, तो ये उसका एक ही सोल्यूशन है। अगर इसको हम यूज करते हैं तो इससे क्या होता है, जो हमारा मोटार होता है, समझो क्या है, जो हमारा मसाला होता है ना, उसमें ना लचीलापन आ जाता है, मतलब बॉन्ड सी बन जाती है। जब आप उसको प्लास्टर को दीवार पर लगाओगे वो बहुत आराम से चिपकता है और जो मिस्त्री होता है वो आपका बहुत जल्दी काम खत्म करके दे सकता है, क्योंकि वो बहुत इजी से चिपक जाएगा, फिनिशिंग अच्छे से हो जाएगी। और अगर हम बात करें, जब हम प्लास्टर मास्टर किसी मोटार में डालते हैं, मसाले में डालते हैं, हमें क्या होता था पहले कि थोड़ा सा मसाला बनाया, उसको लगाया, फिर दूसरा बनाया, क्योंकि एक साथ मसाला बनाने में होता क्या है, मसाला सूख जाता है और सही से चिपकता नहीं है, तो एक एक बोरी का बनाते हैं। इसमें क्या होता है, आप एक साथ काफी ज्यादा मसाला बना सकते हो। जो दो तीन बार मसाला बनाने के लिए लेबर लगनी थी, वो लेबर भी हमारी बच गई, हमारा टाइम वेस्ट होने से बच गया। तो ये प्लास्टर मास्टर आपको हेल्प करता है। इसका बहुत ज्यादा फायदा है, जब हम प्लास्टर मास्टर किसी मसाले में डालते हैं ना, जो हमारी फिनिशिंग होती है दीवार की, वो बहुत सॉफ्ट सी रहती है। आप।